Hello everyone, welcome back to my channel beautiful life में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। तो चलिए फिर से आज मैं एक नया वीडियो, नया डिस्कशन आपके लिए लेकर आई हूँ और आज का डिस्कशन है about the breast milk. Let's start the video. उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डू सब्सक्राइब माय चैनल नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन से, और अगर वीडियो पसंद आता है तो शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। आज का वीडियो है breast milk के बारे में कि आज हम जानेंगे कि breast milk हम home remedies के द्वारा कैसे इंक्रीज़ करें। साथ में हम ये भी जानेंगे कि हमारे बच्चे को breast milk प्रॉपरली मिल रहा है या नहीं है, या हमारे मिल्क का प्रॉपर सप्लाई हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इट इज़ वेरी नॉर्मल कि मदर वरीड हो जाती हैं कि whether my baby is getting enough milk और नॉट. तो इसके लिए हमें ये जानना ज़रूरी है कि whether our breast is producing the sufficient amount of milk which our baby needs. हमारे बच्चे के ग्रोथ के लिए जितना भी मिल्क चाहिए वो क्या हमारे breast milk से उसको मिल रहा है, ये हमें जानना बहुत ज़रूरी है। सो देयर आर सम इंडिकेशंस कि आपके बच्चे को आपका प्रॉपर सप्लाई ऑफ मिल्क मिल रहा है। इसका सबसे पहला है कि आपके बच्चे ने वेट गेन किया है आफ्टर हिज बर्थ वेट, उसका वेट गेन हो रहा है, साथ में उसका ग्रोइंग कार्व्स अच्छे से बढ़ रहा है। तो इसका मतलब है कि आपका मिल्क सफिशिएंट है आपके बच्चे के लिए। अगर आपके ब्रेस्ट से सफिशिएंट मिल्क बच्चे को मिल रहा है तो आपका बच्चा भूखा नहीं रहेगा, आपका बच्चा प्रॉपरली फीड कर रहा है। अगर आपका बच्चा अगर फीड करता है तो आपको पेन नहीं होता है, आप कंफर्टेबल हैं। दैट मीन्स ऑल्सो कि आपके ब्रेस्ट से supply of milk is good. और अगर आपका फीडिंग के बाद आपका ब्रेस्ट सॉफ्ट हो जाता है, दैट मीन्स ऑल्सो कि आपके supply of milk is very good, आपके बेबी के लिए वो सफिशिएंट है। अगर आपका बच्चा 24 घंटे में 7 से 8 बार यूरिन प्रॉपरली पास कर रहा है, येलो पॉटी कर रहा है, पू भी उसका येलो है with some lumps, that means also कि आपका मिल्क बच्चे को सफिशिएंट अमाउंट में मिल रहा है और बच्चे को प्रॉपर ग्रोथ में हेल्प कर रहा है। अगर आपको मिल्क सप्लाई लेस हो रहा है, दैट मीन्स कि आपका बच्चा प्रॉपरली लैचिंग नहीं कर रहा है। आप श्योर करें कि बच्चा आपका प्रॉपर लैच कर रहा है and he is extracting milk properly from your breast. तो इसका मतलब कि अगर आपका बच्चा प्रॉपर मिल्क ले रहा है तो आपका ब्रेस्ट और भी मिल्क प्रोड्यूस करेगा। This is the very simple concept कि जितना बच्चा आपका मिल्क फीड करेगा उतना ही आपका बॉडी वो मिल्क को प्रोड्यूस करेगा। तो आप कोशिश करें कि आपका बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा मिल्क पिए।
इन केस अगर आपका बेबी फ़ीड करते समय सो जाता है तो आप मेक श्योर करें कि वो जागे और प्रॉपरली फ़ीड करे और अच्छे से फ़ीड करे। इस इससे आपका मिल्क सप्लाई प्रॉपर रहेगा। जितना बच्चा फ़ीड करेगा, उतना ही बॉडी मिल्क सप्लाई को बनाएगा। There are some food which are believe to increase our breast milk. कुछ ऐसे फ़ूड हैं जिनको बिलीव किया जाता है कि अगर आप खाएँ तो उससे आपके breast milk में इम्प्रूवमेंट होगा। But there is no proof from the scientific research कि इसी फूड्स को खाने से आपके breast milk सप्लाई में इंक्रीमेंट होगा। बट कुछ जनरेशन से चलते आ रहे कुछ वुमेंस के एक्सपीरियंस से हमें ये पता चलता है कि कुछ ऐसे home remedies हैं जिससे आप breast milk को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि वो क्या-क्या home remedies और क्या-क्या फूड आइटम है जिसको खाने से एक फीडिंग मॉम अच्छे से मिल्क सप्लाई बढ़ा सकती हैं। आप इन सभी फूड आइटम्स को इनटेक कर रहे हैं तो that should be in the balance diet और अपने डॉक्टर से एक बार कंसर्न ज़रूर करें। So the first one is the fenugreek seeds यानी कि मेथी के दाने। मेथी के दाने एक ब्रेस्ट फीडिंग मम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि हम मैंने आपको पहले ही बताया है कि जनरेशन एक्सपीरियंस्ड वुमेंस ने ये बताया है कि मेथी के दाने जो ब्रेस्ट फीडिंग मॉम है उनके लिए बहुत अच्छा है। मेथी के दानों के लड्डू बनाए जाते हैं because मेथी के अंदर कुछ विटामिन्स पाए जाते हैं जो कि बच्चे के डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छा है, लाइक ओमेगा थ्री। तो मेथी के दानों के लड्डू बनाकर जो नई माँ है उनको खिलाया जाता है जिससे उनका breast milk बढ़े। का साग जो कि बहुत अच्छा न्यूट्रिशंस है जिसके अंदर जिसके अंदर विटामिन बी, आयरन, कैल्शियम पाया जाता है, वो भी एक फीडिंग मॉम के लिए बहुत अच्छा है। मेथी की टी भी बहुत अच्छा और हेल्दी टी है फॉर अ मदर और a new mother. Another is सौंफ यानी कि फेनल सीड। फेनल सीड भी breast milk इंक्रीज़ करने के एक अच्छा तरीका है। फेनल से आपके डाइजेशन और स्टमक प्रॉब्लम से भी आराम मिलेगा। कहा जाता है कि सौंफ अगर एक नई माता अगर फीडिंग मॉम सौंफ का सेवन करती हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा है, उनको कॉलिक और गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ में उनके मिल्क के थ्रू ये बेबी तक भी पहुंचेगा जिससे बेबी के भी स्टमक में प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आइदर आप चाय पी सकते हैं या आप पानी ले सकती हैं। तो आप इन दोनों में से सौंफ को किसी तरह भी ले सकते हैं, आइदर उसको फ्राई करके आप खा लें, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा होगा। तो नई माँ को कोशिश करनी चाहिए कि सौंफ खाएं। सौंफ ना कि breast milk आपका बढ़ाएगा बल्कि आपके पेट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने में कोशिश करेगा। नेक्स्ट इज यानी कि थर्ड नंबर पे है गार्लिक। गार्लिक भी चूँकि गार्लिक इम्यून सिस्टम को बूस्ट अप करता है एंड हार्ट डिजीज़ के लिए भी बहुत अच्छा है, ये साथ में आपके breast milk को भी इंक्रीज़ करता है। बट गार्लिक का ज़्यादा सेवन भी हमारे पेट में कोलिक का प्रॉब्लम कर सकता है, तो ट्राई यूजिंग लेस गार्लिक।
बट गार्लिक भी एक अच्छा ऑप्शन है for increasing your breast milk. Fourth one is the green leafy vegetables like मेथी का साग, सरसों का साग, पालक, बथुआ का साग। ये सभी चीज़ भी एक न्यू मदर के लिए बहुत अच्छा है। इसके अंदर कैल्शियम, आयरन तो है ही, साथ में it may increase your breast milk. एक बहुत अच्छा ऑप्शन है ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स। वैसे भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल हेल्दी रहने के लिए बहुत अच्छा है, तो एक न्यू मदर के लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद होगा। बट न्यू मदर को कोशिश करनी चाहिए कि इन सभी वेजिटेबल्स को कुक्ड वे में ही खाए, इसको रॉ यानी कि कच्चा नहीं खाने की कोशिश करें। फिफ्थ नंबर पे आता है जीरा यानी कि क्यूमिन सीड। क्यूमिन सीड भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। कॉन्स्टिपेशन, कॉलिक, गैस्ट्रिक, एसिडिटी, इन सभी प्रॉब्लम से तो छुटकारा दिलाता ही है, साथ में आपके breast milk को भी इंक्रीज़ कर सकता है। आप कोशिश करें कि जीरा का पानी पिए, जीरा का सेवन आप उसके लड्डू बना के भी कर सकते हैं, उसका फ्राई करके पाउडर बना सकते हैं। तो एक न्यू मदर के लिए जीरा का सेवन भी बहुत अच्छा है, because जीरा के अंदर भी कैल्शियम, विटामिन्स अच्छी मात्रा में पाया जाता है। तो न्यू मदर अगर इसका सेवन करे तो उनके लिए हर तरह से अच्छा है। सिक्स्थ इज़ तिल। तिल भी बहुत अच्छा ऑप्शन है न्यू मदर्स के लिए। तिल के अंदर कैल्शियम की मात्रा अच्छी तरह से पाई जाती है, तो तिल के लड्डू का सेवन अगर न्यू मदर्स करती है तो उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। तो सेवेंथ इज़ द तुलसी का पत्ता।
आप
तुलसी के पत्ते का ड्रिंक पिए या तुलसी का पत्ता अगर आप बॉईल करके पानी के साथ पी ले तो वो भी बहुत फ़ायदेमंद है। ये ज़रूरी नहीं है कि ये आपके breast milk को भी इंक्रीज़ करेगा, ये आपके डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा है। किसी तरह के भी स्टमक प्रॉब्लम से आपको रिलीफ दिलाने में बहुत हेल्प करेगा। कुछ गॉड वेजिटेबल्स है लाइक लौकी, लाइक एप्पल गॉड यानी कि तुरई, लाइक टिंडल, ये सब भी एक न्यू मदर के लिए बहुत अच्छा है।
तो एक
ये सभी आपके breast milk को इम्प्रूव करेंगे। साथ में ये लो कैलोरी वेजिटेबल्स हैं तो डाइजेशन में भी हेल्प करेगा। तो न्यू मदर्स को कोशिश करनी चाहिए कि these God vegetables को ज़रूर अपने फूड आइटम्स में इंक्लूड करें। Next is the nuts and the dry fruits. Dry fruits and nuts are also very good for the new moms. This provides the energy to them और साथ में इसके अंदर कैल्शियम और वेरी गुड न्यूट्रिएंट्स की मात्रा पाई जाती है। तो एक न्यू मदर के लिए ड्राई फ्रूट्स और नट्स भी बहुत important. Dry fruits like the almond, kajus, these also boost up your breast milk. तो आप कोशिश करें कि इनकी पंजीरी बना ले, इसकी लड्डू बना ले, बादाम मिल्क भी आपके लिए बहुत अच्छा है। तो ये dry fruits and nuts also increase your breast milk और आपको एनर्जी भी प्रोवाइड करेगा। साथ में आपके बोन्स को कैल्शियम की रिक्वायरमेंट होती है आफ्टर डिलीवरी, तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा होगा।
Is
The oats porridge, oats एंड दलिया, इनके भी पॉरेज खा सकती हैं आप। ये एक good source of iron, vitamins and calcium है, तो एक न्यू मॉम के लिए इन सभी का भी इंटेक बहुत हेल्दी रहेगा। कि मे बी breastmilk को भी इम्प्रूवमेंट मिलेगा, साथ में आपका जो हेल्थ है वो भी इम्प्रूव करने में हेल्प करेगा। होप मेरा वीडियो आज का आपको पसंद आया होगा और आज का टॉपिक आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, खास करके उन मदर्स के लिए कि जिनके breast milk प्रॉपरली सप्लाई नहीं हो पा रहा है। अगर पसंद आया है तो फटाफट से जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नया वीडियो नया टॉपिक, तब तक all of you take care and bye bye.